दोस्तों, डॉल स्टोरी में आप सभी का स्वागत है। देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। इधर रूपा अपने बेटे गुड्डू और परी को लेकर सो रही है। देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। अरे सुबह हो चुकी है, मैं काम करती हूँ, जल्दी से जग जाती हूँ, मुझे काम भी बहुत ही ज़्यादा है। अरे उठ जाती हूँ। और इधर रूपा जग जाती है। अरे मैं काम करती हूँ, जल्दी से जाकर झाड़ू दे देती हूँ। और ये प्रिया भी नहीं है, प्रिया अपनी सहेली के घर गई हुई है और श्याम भी नहीं है, काम के सिलसिले से बाहर गए हैं। मैं काम करती हूँ, जल्दी से सारे घर पे झाड़ू दे देती हूँ। और इधर रूपा सारे घर पे झाड़ू देने लगती है। ला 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 ला। अरे जल्दी सारे घर पे झाड़ू दे देती हूँ, फिर बच्चों के लिए खाना बना दूंगी। ये परी तो उठते ही उसे भूख लग जाती है, मैं जल्दी से झाड़ू दे देती हूँ। ला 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 ला। और इधर रूपा गुनगुनाते हुए सारे घर पे झाड़ू देने लगती है। चलो सारे घर पे झाड़ू दे दी हूँ, अब मैं झाड़ू रख देती हूँ। अरे ये लकड़ी बहुत ही ज़्यादा गीली है, जल भी नहीं रही है। मैं काम करती हूँ, पहले इसे छत पे लेकर सुखा देती हूँ धूप में। बहुत ही अच्छी धूप पड़ी है। ये गीली लकड़ी को लेकर अगर सुखा दूंगी तो जल्दी से सूख जाएंगे और मुझे खाना बनाने में दिक्कत भी नहीं होगी। जल्दी से खाना बना दूंगी। ये लकड़ी इतनी ज़्यादा भीगी हुई है, गीली हुई है, इससे खाना बिल्कुल भी नहीं बना पा रही हूँ, बहुत ही दिक्कत होती है मुझसे। मैं काम करती हूँ, इसे जल्दी से लेकर छत पे सुखा देती हूँ। और इधर रूपा लकड़ी उठाने लगती है। अरे ये लकड़ी कितनी भारी है, मैं कैसे लेकर जाऊँ छत पे। अरे श्याम भी नहीं है, श्याम होते तो उन्हें बोलती लेकर सुखा देते, कैसे लेकर जाऊँ, कोशिश करती हूँ लेकर जाने के लिए। और इधर और इधर रूपा कोशिश करके सर पे लकड़ी उठा लेती है और जल्दी से मैं जाती हूँ छत पे, इसे सुखा कर जल्दी से आती हूँ, खाना बनाना है मुझे। अरे धीरे धीरे जाती हूँ, कहीं मेरा पैर ना फिसल जाए, ये लकड़ी कितना भारी हुआ है। मैं आराम से जाती हूँ। अरे आ मेरा पैर, आ मेरा पैर, मेरा पैर, आ। और इधर रूपा सीढ़ियों से फिसल जाती है। आ मेरा पैर, हे भगवान, अरे ये क्या हुआ, लगता है रूपा का पैर टूट गया है। हे भगवान, ये तो रूपा सीढ़ियों से गिर गई, अब क्या होगा। अरे परी बेटा बचाओ, मम्मी का पैर टूट गया, मेरा कमर, मेरा पैर, हर बार मैं सीढ़ी से गिर जाती हूँ। आ मेरा पैर, मेरा कमर।
अरे ये क्या हुआ है? मम्मी की चिल्लाने की आवाज़ आ रही है। अरे मैं उठकर देखती हूँ क्या हुआ है। और इधर परी भी जग जाती है। अरे मम्मी मम्मी क्या हुआ है? हे भगवान, लगता है मम्मी सीढ़ी से गिर गई हैं। अरे मैं मम्मी को जल्दी से उठा लेती हूँ। अरे भगवान, मम्मी, मैं तो बहुत ही ज़्यादा छोटी हूँ, मम्मी को नहीं उठा सकती। मैं काम करती हूँ, जल्दी से राधा आंटी को बुला कर लाती हूँ। राधा आंटी से कुछ हेल्प मिल जाएगी। और इधर परी राधा को बुलाने के लिए चली जाती है। और इधर परी राधा को बुलाकर ले आती है। हे भगवान, अरे ये रूपा का क्या हुआ है? लगता है सीढ़ी से गिर गई है। अरे हाँ आंटी, राधा आंटी देखिए ना, मम्मी सीढ़ी से गिर गई है और मम्मी के पैर पे और कमर में बहुत ही ज़्यादा चोट आई है। प्लीज़ कुछ करिए ना। अरे हाँ हाँ परी बेटा मैं कुछ करती हूँ। अरे काम करती हूँ, पहले इस रूपा को बेड में लेकर लेटाती हूँ। और इधर रूपा और इधर राधा रूपा को उठाने लगती है। अरे मैं इसे जल्दी से लेकर बेड में लिटाती हूँ। इधर राधा रूपा को बेड में सुला देती है। अरे परी बेटा, मम्मी का ध्यान रखना, मैं डॉक्टर को जल्दी से बुलाकर ले आती हूँ। हाँ हाँ राधा आंटी, मैं मम्मी का ध्यान रखूँगी, प्लीज़ आप जल्दी से डॉक्टर को बुला लाइए। और इधर राधा डॉक्टर को बुलाने के लिए चली जाती है। अरे ये क्या हुआ, रूपा तो छत सीढ़ियों से गिर गई है, पता नहीं क्या हुआ है, मैं जल्दी से डॉक्टर को बुला लाती हूँ। राधा डॉक्टर गुप्ता को बुला कर ले आती है। अरे डॉक्टर चलिए ना, रूपा सीढ़ियों से गिर गई है, उसका पैर में और कमर में बहुत ही ज़्यादा चोट आया है, लगता है इसका पैर टूट गया है, आप जल्दी से चलिए देखिए। अरे हाँ हाँ राधा घबराओ मत, मैं देखती हूँ। अरे मैं चेक कर लेती हूँ। पर इधर डॉक्टर चेक करने लगती हैं। अरे इसका पैर तो बांका हो गया है, लगता है पैर फ्रैक्चर हो गई है और कमर भी बहुत ही ज़्यादा, कमर की मसल में भी बहुत ही ज़्यादा चोट आई है और पैर भी फ्रैक्चर हो गई है। मैं काम करती हूँ, जल्दी से इंजेक्शन और मेडिसिन दे देती हूँ, रूपा ठीक हो जाएगी। अरे लगता है बुरी तरीके से सीढ़ियों से फिसली है रूपा। अरे हाँ हाँ डॉक्टर, बुरी तरीके से फिसली है सीढ़ियों से, प्लीज़ आप कुछ भी करिए, रूपा को जल्दी से ठीक कर दीजिए।
अरे हाँ हाँ राधा घबराओ मत, मैं मुझसे जो होगा मैं कर दूँगी, ठीक हो जाएगी रूपा, कुछ नहीं होगा, बस कुछ दिन लगेगी, ठीक हो जाएगी, घबराने की कोई बात नहीं है।
अरे मैं काम करती हूँ, फर्स्ट एड बॉक्स से जल्दी से इंजेक्शन निकालती हूँ, पेन किलर वाली इंजेक्शन दे दूँगी, राधा को जल्दी से राहत मिल जाएगी। और इधर डॉक्टर फर्स्ट एड बॉक्स से पेन किलर की इंजेक्शन निकालने लगती हैं। और इधर डॉक्टर गुप्ता को इंजेक्शन लगाने लगती हैं। अरे राधा, मैं पेन किलर की इंजेक्शन लगा देती हूँ, रूपा को दर्द से राहत मिलेगी। तुम एक काम करना, श्याम को भेज देना मेरी दुकान, जाकर मेडिसिन ले आएगा। और तुम थोड़ा सा ध्यान रखना रूपा का, उसके पैर में फ्रैक्चर आई हुई है और कमर के मसल में जख्म आई हुई है, तुम उसे ज़्यादा काम करने मत देना। ठीक है डॉक्टर, मैं ध्यान रखूँगी और रूपा को बेड रेस्ट ही रखूँगी, उसे काम करने नहीं दूँगी, बस ठीक हो जाए रूपा।
अरे हाँ हाँ, घबराने की कोई बात नहीं, ठीक हो जाएगी रूपा, घबराने की कोई बात नहीं।
राधा मैं चलती हूँ, रूपा को इंजेक्शन लगा दी हूँ, उसे बेड रेस्ट में ही रखना, मैं चलती हूँ। याद करके श्याम को भेज देना, मेडिसिन ले आएगा मेरे दुकान से।
ये बोलकर डॉक्टर गुप्ता वहाँ से आ जाती हैं। ये थी आज की कहानी दोस्तों, हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.